Hi everyone, welcome back to my channel. आज आपके लिए मैं लेके आई हूँ बहुत ही हेल्थी Peanut लड्डू की रेसिपी। Peanut के लड्डू, मूंगफली के लड्डू यानी कि इनकी रेसिपी बहुत ही तरीके से बनती है, बट मैंने जो एक एक्सपेरिमेंट किया था और उसका रिज़ल्ट बहुत ही अच्छा आया है, फिर तब से मैं इसी तरीके से इन लड्डू को बनाने लगी हूँ। तो सोचा क्यों ना आपसे शेयर करूँ ये रेसिपी। तो देखते हैं, सबसे पहले आपको चाहिए एक कटोरी मूँगफली और उस मूँगफली को आपको पहले एक बॉल में पानी में भिगो के रखना है चार पाँच घंटों के लिए। इसमें पानी डाल दीजिए अच्छे से दो गिलास, ताकि सारी मूंगफली अच्छे से डूब जाए पानी में, और चार पाँच घंटों के लिए इन्हें भीगा रहने दें। जब ये अच्छे से भीग जाएंगे तब हम आगे स्टार्ट करते हैं। तो देखिए चार पाँच घंटे बाद आप इस तरीके से हाथ से मैश करोगे तो इनके छिलके उतरने लगेंगे। तो बस इनके जिस जिनके छिलके उतरते हैं उनके उतार लीजिए, जिनके नहीं उतरते उनके रहने दीजिए और इस तरीके से साफ़ धो लीजिए फिर इन्हें। तो देखिए कुछ के छिलके उतरे हैं और कुछ के नहीं। तो अब हम एक मिक्सचर के जार में इन्हें डालेंगे और इसे बारीक पीस लेंगे। इनका हमें एकदम बारीक पेस्ट बनाना है। पीसने में अगर आपको दिक्कत आती है तो आप थोड़ा सा पानी डाल के और फिर इन्हें बारीक पीस सकते हो। तो ये हमारा पेस्ट एकदम रेडी है। अब हम चलते हैं पैन की तरफ। पैन को गैस पे रखिए लो फ्लेम पे और उसमें ऐड कीजिए सिर्फ एक चम्मच घी और उसके बाद इसमें पिसा हुआ मूंगफली का पेस्ट मिला दीजिए। और स्टार्टिंग में आप गैस एकदम लो फ्लेम पे रखें क्योंकि इसके जलने के बहुत चांसेस होते हैं। स्टार्टिंग में ये जो पेस्ट है ये पैन के चिपकेगा, तो आप इसको बनाते समय नॉन स्टिक पैन लें क्यों, और जैसे जैसे पकता जाएगा उसके बाद ये चिपकना बंद हो जाएगा। तो स्टार्टिंग में बस लो फ्लेम पे धीरे धीरे इसे चलाते रहें। इस तरीके से चम्मच से हटा लीजिए अगर कोई चिपकता है तो आपके चम्मच के, और फिर इसे लगातार चलाते रहिए। बस पाँच दस मिनट की बात है, उसके बाद में ये अच्छे से पक जाता है, फिर ये पैन के बिल्कुल नहीं चिपकेगा। पर आप घी एक चम्मच से ज़्यादा ना डालें, अगर कुछ कमी लगती है तो ही आप आधी चम्मच इसमें यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि मूंगफली में ऑलरेडी ऑयल होता है तो हमें इसमें ज़्यादा घी यूज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। बस लो फ्लेम पे इसे चलाते रहें और ये अच्छे से पक जाएगा। और मेजरमेंट आप अपने अकॉर्डिंग जितनी आप मूंगफली लेते हैं उसके अकॉर्डिंग कर सकते हैं। मैंने एक कटोरी यानी 200 ग्राम मूंगफली ली है तो उसके अकॉर्डिंग मैंने एक चम्मच घी लिया है। आप जितनी मूंगफली रखते हो उसके अकॉर्डिंग आप इसमें घी की चम्मच बढ़ा या घटा सकते हो। तो ये देखिए अब ये भुन चुका है और भुनने के बाद देखिए कितना दानेदार हो चुका है। बस हमने लो फ्लेम पे इसे चलाया था और अब ये चम्मच के बिल्कुल चिपक भी नहीं रहा है और मतलब इसकी सारी ही नमी सूख गई है।
और हमें भी इसे तब तक चलाना है जब तक ये प्रॉपर पूरा सूख ना जाए। और अच्छे से ये देखिए, मैं आपको पास से दिखाती हूँ। अब हम इसमें ऐड करेंगे गुड़। वैसे तो इसमें लोग शुगर यूज़ करते हैं, बट हम ये हेल्थी लड्डू बना रहे हैं तो जितना हो सके आप इसमें गुड़ ही मिलाने की कोशिश करें। गुड़ को एकदम बारीक ग्रेट कर लें और उसके बाद इसमें मिलाएँ। गुड़ के बड़े बड़े पीस ना रखें आप, वरना वो मेल्ट होने में थोड़ा टाइम लगेगा, तो इसलिए छोटे छोटे पीस रखें गुड़ के और इसमें मिला दीजिए। अब हमें इस मिक्सचर को तब तक चलाना है जब तक सारा गुड़ अच्छे से मेल्ट ना हो जाए। गुड़ अच्छे से मेल्ट हो चुका है। अब हम मिला देते हैं दो इलायची कुटी हुई, उसका बारीक पाउडर, जिससे लड्डूज़ में अच्छी खुशबू आएगी। और बस अब ये जब अच्छे से मेल्ट हो जाए तो अब गैस को आप बंद कर दें और इसे थोड़ा ठंडा होने दें। ठंडा होने के बाद आप देखिए ये ऐसा गर्म होना चाहिए कि जिसे आप हाथ से छू सको। तो जब ये कम गर्म हो तब आप इसके लड्डू बनाना स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि ज़्यादा ठंडा हो जाएगा तो भी इस मिक्सचर के लड्डू नहीं बन पाएँगे। और इस तरीके से थोड़ा थोड़ा बैटर हाथ में लेके और इसे गोल गोल करके लड्डू का शेप दे दीजिए। तो आप मेरे हाथों को देख सकते हो कि कितने चीकने हो चुके हैं। ये चिकनाई इन लड्डू की वजह से आई है, मैंने एक्स्ट्रा कोई ऑयल नहीं लगाया है, क्योंकि मूंगफली में ऑलरेडी ऑयल होता है और एक चम्मच हमने भी घी का डाला था, तो उसी वजह से ही हाथों के सारे चिकनाई लग गई है। तो बस इसी तरीके से सारे लड्डू बनाकर तैयार कर लीजिए और ये बहुत ही आसानी से बन जाते हैं। लड्डू बनाने में आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो ये सारे लड्डू बनकर तैयार है। तो लीजिए, हेल्थी लड्डू बनकर तैयार है, क्योंकि मूंगफली में न्यूट्रिशन वैल्यू काफ़ी अच्छी होती है, जैसे कि फाइबर, प्रोटीन एंड मिनरल्स, और गुड फैट बहुत ही अधिक मात्रा में होता है। सो आप ये हेल्थी लड्डू ज़रूर ट्राई करें और अगर आपको ये पसंद आता है मेरा एक्सपेरिमेंट तो इस रेसिपी को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you for watching me.